UPSC की जर्नी जितना आसान लोगों को लगता है कि ias बन गए, आईपीएस बन गए, तो लोग उनकी अचीवमेंट्स को देखते हैं, उनके पीछे के संघर्ष इस बहुत लंबा होता है। मुझे अपने मम्मी पापा के लिए कुछ ऐसा करना है, क्योंकि मैं जिस एरिया से बिलोंग करता हूँ, लोग जानते हैं वहाँ इतनी बड़ी तैयारी को लेकर के लोग कहते हैं कि क्या हो जाएगा तुम्हारा, तो मुझे लगता था कि मैं उन लोगों को गलत प्रूव करूँ।
Hello everyone, welcome to motivation factory, strong community of real aspirants. दोस्तों, आज हमारे साथ मौजूद हैं विकास भाई, और विकास भाई ने अभी Hindi Medium से UPSC में सिलेक्शन लिया है। तो आज इनसे चर्चा करेंगे, जानेंगे इनकी क्या जर्नी रही और किस तरीके से इनने प्रिपरेशन करी, इनकी क्या स्ट्रेटजी रही और इनका क्या बैकग्राउंड है, ये सारी चीज़ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करना। आप लोगों के जो भी क्वेरीज होते हैं आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। विकास भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है motivation factory पर।
Thank you, thank you भाई।
विकास भाई, अपने बैकग्राउंड के बारे में बताइए, आप कहाँ से आते हो, आपकी और एजुकेशन कहाँ से हुई?
मैं मध्य प्रदेश के भिंड ज़िले का निवासी हूँ और मेरी प्रारंभिक शिक्षा गांव के सरकारी विद्यालय में हुई है। मैंने छठवीं से बारहवीं तक की पढ़ाई अपने भिंड भिंड डिस्ट्रिक्ट से की है। उस बारहवीं के बाद फिर मैं दिल्ली विश्व दिल्ली आ गया था और मैंने यहाँ दिल्ली विश्वविद्यालय के शहीद भगत सिंह कॉलेज से मैंने बीए ऑनर्स ज्योग्राफी से ग्रेजुएशन किया है। और 2018 से मैं UPSC की तैयारी कर रहा था और 2019 से 2021 वाले बैच में मैंने हंसराज कॉलेज से एमए किया है हिंदी लिटरेचर से।
अच्छा विकास भाई, ये बताइए, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि UPSC की तैयारी ब्रिलियंट स्टूडेंट करते हैं, तो आप एकेडमिक्स में आपका कैसे स्कोर रहा, परसेंटेज टेंथ या ट्वेल्थ में, आप कैसे स्टूडेंट थे, कुल मिला के बात यह है।
टेंथ और ट्वेल्थ में एवरेज स्टूडेंट था मैं भी। मेरे टेंथ में नाइन्टी परसेंट और ट्वेल्थ में भी नाइन्टी परसेंट के अराउंड थे। देखो, ऐसा कुछ नहीं है कि जो बच्चा स्कूल में अच्छा रहा है वही ट्वेल्थ में UPSC सेलेक्ट होगा, और ऐसा भी नहीं है कि जो स्कूल में बहुत टॉपर होते हैं वो भी UPSC सेलेक्ट नहीं हो पाते। ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आप UPSC का जो सिलेबस है उसको समझ पा रहे हो, उसके एनालिसिस कर पा रहे हो, और एक बच्चे की पोटेंशियल दिख जाती है कि वो उस चीज़ को करने लायक है या नहीं। हालांकि ये क्योंकि एक जनरल परसेप्शन यही है कि जब वो स्कूल में अच्छा करता है तो वो आगे भी अच्छा करेगा, लेकिन ये हमेशा सही नहीं होता। कभी कभार ऐसा भी देखने को मिलता है कि जो स्कूल में अच्छा नहीं लेकिन वो फिर भी सेलेक्ट हो गया है।
अच्छा, बात करें UPSC की तैयारी की, तो आपको कहाँ से मोटिवेशन मिला या फिर किसने बताया कि आप UPSC की तैयारी कर सकते हैं, वहाँ से ias आईपीएस जो भी बनते हैं?
मोटिवेशन तो मेरी फैमिली को जाता है। मेरे पिताजी ने मुझे सपोर्ट किया था इसके लिए। और जब मैं दिल्ली आया था तो तब मुझे UPSC के बारे में उतना नॉलेज नहीं था। जब मैं यहाँ अपनी ग्रेजुएशन कर रहा था शहीद भगत सिंह कॉलेज से, तब मैं अपने कुछ सीनियर्स से मिला, कुछ टीचर्स ने मुझे इसके बारे में बताया। तो एक मोटिवेशन का जो मेरा सोर्स था कि मेरे पिताजी ने मुझे यहाँ पर भरोसा करके दिल्ली भेजा है, तो मेरे लिए यही था कि मैं यहाँ से जाऊँ तो कुछ करके जाऊँ, कुछ बन के जाऊँ, जिससे उनके चेहरे पर वो चमक आ सके, वो उन, उनको अपनी प्राउड फील करा सकूँ। तो मेरे मोटिवेशन का सोर्स मेरे लिए मेरे फैमिली, मेरे माता पिता ही थे।
अच्छा, अब बात करें तो UPSC की तैयारी का जब स्टूडेंट सोचता है और फिर सब लोगों को बताता है, चाहे वो रिलेटिव्स हो, फ्रेंड्स हो या फिर फैमिली, तो ज़्यादातर नेगेटिव थॉट्स आते हैं कि अरे तू क्या UPSC करेगा, ये बहुत टफ है। तो ऐसा कुछ आपके साथ हुआ या फिर आपने कैसे शुरुआत करी?
देखो, ऐसा है कि UPSC को सोसाइटी में थोड़ा ज़्यादा ओवररेटेड कर रखा है। लोग अक्सर मजाक में बोलते रहते हैं कि तुम क्या कलेक्टर हो। तो ये चीज़ होती है जब आप तैयारी, कोई भी UPSC की तैयारी नो डाउट एक लंबी तैयारी है, इसमें समय लगता है, मेहनत ज़्यादा लगती है। तो लोगों को ये लगता है कि होगा या नहीं होगा, सबके मन में, घर वालों के मन में भी एक डाउट होता है, एक जो एस्पिरेंट तैयारी करने आता है उसके मन में भी। लेकिन अगर आपको किसी की भी लाइफ में, किसी भी जर्नी में जाओ, दो तरह के लोग होते हैं, एक जो आपको सपोर्ट करने वाले, एक जो आपको पीछे खींचने वाले। तो मेरी स्ट्रेटजी हमेशा ये थी कि जो भी लोग मुझे डिमोटिवेट करते हैं, जो ऐसी नेगेटिव बातें करती हैं, उनसे दूर रहो, उनसे बचा जाए, उनको इग्नोर किया जाए। मुझे मेरी फैमिली ने काफ़ी सपोर्ट किया, उन्होंने कभी मुझ पर ऐसा प्रेशर नहीं बनाया कि तुम्हारा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही तुमको क्लियर करना है, अगर ये नहीं होगा तो क्या होगा। उन्होंने बस कहा कि जस्ट रिलैक्स, आराम से पढ़ाई करो, मेहनत करो, अगर खुद के प्रति ईमानदार रह के मेहनत करोगे तो सफलता ज़रूर मिलेगी।
अच्छा विकास भाई, आपका ऑप्शनल क्या रहा?
मेरा ऑप्शनल हिंदी लिटरेचर था।
तो हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल चूज़ करने के पीछे रीज़न रहा होगा।
हिंदी लिटरेचर के पीछे वैसे स्टार्टिंग मैंने ज्योग्राफी से की थी। मेरा बैकग्राउंड सब्जेक्ट ज्योग्राफी रहा था कॉलेज में, मैं बी ऑनर्स किया था ज्योग्राफी सब्जेक्ट से। लेकिन जब मैं ज्योग्राफी से तैयारी कर रहा था तो मैंने तैयारी के दौरान ज्योग्राफी के मार्क्स देखे। कुछ ऐसे सीनियर्स थे जो ज्योग्राफी से सेलेक्ट हुए थे, लेकिन ज्योग्राफी में उतने अच्छे नंबर लेके नहीं आए। तो फिर मैंने कई सारी मार्कशीट देखी तो मैंने देखा कि ज्योग्राफी जो सब्जेक्ट है वो Hindi Medium में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। उसका कारण है कि उसकी जो तकनीकी शब्दावली है, अगर हम उसको हिंदी में लिखते हैं तो वो फिर समझना उसको मुश्किल हो जाता है, और वो थोड़ा डायनामिक सब्जेक्ट है, मटेरियल भी प्रॉपर उतना अच्छा हिंदी में नहीं मिलता है। तो ये सारी चीज़ें थी, नंबर भी अच्छे नहीं आ रहे थे, तो मेरे लिए प्रश्न ये था कि अब कौन सा ऑप्शनल लिया जाए। तो चूँकि मेरा मीडियम भी हिंदी था और हिंदी साहित्य में मेरी रुचि भी थी, तो इस वजह से मैंने इसको चेंज कर लिया।
अच्छा, अभी जो नए स्टूडेंट हैं, नए एस्पिरेंट्स हैं, वो तैयारी का सोच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के मन में ऑप्शनल को लेकर का, काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न रहते हैं और डाउट क्रिएट सराउंडिंग से हो जाते हैं। कोई भैया बोल देते हैं ये वाला ले लो, इसमें मार्क्स गेन अच्छे होते हैं। तो आप क्या सजेशन देना चाहोगे कि ऑप्शनल चूज़ करते वक्त किन किन पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए ताकि उनका बेस्ट ऑप्शनल चूज़ कर पाएँ और अच्छे मार्क्स उनके मेंस उसमें आए?
देखो, ऑप्शन जो मेरा क्राइटेरिया है ऑप्शनल चूज करने का, कि पहले तो ये प्रायोरिटी रखो कि मार्क्स किस ऑप्शनल में आ रहे हैं। मीडियम के हिसाब से ऑप्शनल काम करता है, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में अक्सर सभी का मटेरियल मिल जाता है, अच्छे टीचर मिल जाते हैं।
जबकि Hindi Medium में कुछ लिमिटेशंस होती हैं। तो सबसे पहले तो ये देखो कि मार्क्स किस ऑप्शन में अच्छे आ रहे हैं। सेकंड, इसको पर रखो कि आपकी रुचि किसमें है। भले ही हिंदी साहित्य में मार्क्स अच्छे आ रहे हों या फिर हिस्ट्री में मार्क्स अच्छे आ रहे हों, पॉलिटी में मार्क्स अच्छे आ रहे हों, पी एस आई आर लेकिन अगर आपकी उसी में रुचि नहीं है, अगर आपको इतिहास पढ़ने में मज़ा नहीं आता, तो कितने ही अच्छे मार्क्स आएँ आप अच्छे मार्क्स नहीं ला सकते। तो मार्क्स नंबर एक पर रखो, लेकिन दूसरा इसको भी रखो कि आपकी रुचि किसमें है, और तीसरा कि उस ऑप्शनल के लिए आपको अच्छा टीचर और अच्छा कंटेंट अवेलेबल है या नहीं। इन तीन चीज़ों पर, इन तीन क्राइटेरिया के बेसिस पे कोई भी नया एस्पिरेंट्स ऑप्शनल का चयन कर सकता है।
अच्छा विकास भाई, आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में UPSC क्रैक किया है, तो आपकी एक साल की तैयारी थी, तो एक साल की तैयारी में आपने UPSC क्रैक किया, तो उस दौरान आपकी स्ट्रेटजी क्या रहती थी, किस तरीके से आपकी आपने पढ़ाई की, आपकी एनसीईआरटी वगैरह ये सारी चीज़ किस तरीके से?
मैंने तैयारी शुरू की थी 2018 में, तो मुझे डेढ़ साल लग गया था तैयारी के दौरान, और मैंने 2020 का अटैम्प्ट दिया था। तो मैंने कोचिंग ज्वाइन की थी। कोचिंग की तो तैयारी के लिए अगर मेरी बेसिक स्ट्रेटजी यही थी कि सबसे पहले जो बेसिक कंसेप्ट हैं किसी भी कोचिंग नोट से आप लेकर के कर सकते हो। आजकल इतने मार्केट्स में अवेलेबल हैं, कहीं पर भी मिल जाते हैं। तो N C E R T no doubt college के साथ अगर कोई बच्चा कर रहा है, कॉलेज के साथ पढ़ सकता है। स्टार्टिंग के दो तीन महीने में एक दो बार N C E R T basic के लिए पढ़ लीजिए। उसके बाद किसी कोचिंग के नोट्स लेकर के, उससे क्या होता है कि हेल्प मिल जाती है। हम N C E R T standard book ला के खुद से नोट्स बना रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाता है। उससे बेटर है कि उस टाइम का कहीं आप और यूज कीजिए। तो मेरे लिए यही था कि मैंने कोचिंग के नोट्स रखे, पहले उस टॉपिक को अच्छे से समझा, उसके बाद मैंने स्टैंडर्ड बुक उठा बुक उठाई। तो जैसे हिस्ट्री के लिए मैंने स्पेक्ट्रम ली, पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत ली, इस तरह की मैंने बुक ली और उसको मैंने अच्छे से एक बार पढ़ा, दो बार पढ़ा, और एक दो बार पढ़ने के बाद मैंने उनके शॉर्ट नोट्स बना लिए जो मेरे क्लास नोट्स से अलग थे। जो जो भी मटेरियल उनमें अलग मिलता था उनके मैंने शॉर्ट नोट्स बना लिए। इसी तरह मैंने सारे सब्जेक्ट के साथ किया, क्लास नोट्स, शॉर्ट नोट्स, और अपने सोर्स को लिमिटेड करता गया। अगर मैं कहीं से कुछ पर भी पढ़ता एक्स्ट्रा तो मेरा फोकस यही रहता कि इसको अच्छे से एक बार पढ़ के समझ के और उसके अपने शॉर्ट नोट्स बना लो, क्योंकि पूरी बुक दोबारा रिवीजन नहीं होगी, जबकि हम अपने नोट्स रिवीजन कर लेंगे। और तीसरा चीज़ होता है कि बार बार रिवीजन करो और टेस्ट प्रैक्टिस करो। जब हम टेस्ट लगाते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारी कमजोरी ये है, उस चीज़ पर हम फोकस करते हैं, उसको सुधार करने का प्रयास करते हैं। और मेरी स्ट्रेटजी यही रही थी कि अपना सोर्स कम रखो, अच्छा कंटेंट पढ़ो, रिवीजन करो, टेस्ट प्रैक्टिस से अपनी कमियों को दूर करो।
अच्छा, अब बात करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो तैयारी करना चाहते हैं UPSC की, लेकिन उनकी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी ठीक नहीं है, तो UPSC की तैयारी घर पे रह के हो सकती है क्या बिना कोचिंग के?
आज के ज़माने की अगर अभी प्रेजेंट टाइम की बात की जाए तो ये बिल्कुल पॉसिबल है। आज से अगर छः सात साल पहले की बात की जाए तो हो सकता था कि कुछ मुश्किलें थी, क्योंकि ये उतना मटेरियल नहीं मिल पाता था। आज यूट्यूब पर और टेलीग्राम पर किसी भी कोचिंग की फ्री क्लासेस अवेलेबल हैं। टेलीग्राम पर P D F P D F के फॉर्म में सभी नोट्स अवेलेबल हैं। तो आज उतनी वो नहीं, ज़रूरी नहीं रह गई है कि कोचिंग करना ही है। बिना कोचिंग के भी बहुत बच्चे सिलेक्शन ले रहे हैं। बस यही है कि आप कहीं पर भी रहो, घर पर रहो। घर पर क्या होता है कि ये थोड़ा एक माहौल ऐसा होता है कि आपको एकांत रूम नहीं मिल पाता, और जो इस तरह की चीज़ें आप मैनेज कर सकते हो, आप आठ से नौ घंटे डेली की पढ़ाई मैनेज कर सकते हो, तो ठीक है, यूट्यूब पर क्लास कीजिए, टेलीग्राम से वीडियो डाउनलोड करके क्लास कीजिए, नोट्स वहाँ पे अवेलेबल हैं, तो बिल्कुल पॉसिबल है आजकल।
ओके, तो ये जर्नी बहुत बड़ी होती है और इस जर्नी में जब UPSC की तैयारी शुरू करते हैं तो उस टाइम पे जो जोश रहता है वो धीरे धीरे कम होता जाता है और बीच में कहीं ना कहीं डिमोटिवेट हो जाते हैं स्टूडेंट। तो उस टाइम पे शायद आपके साथ भी ऐसा हुआ हो, तो उस टाइम पे अपने आप को मोटिवेट करने के लिए ऐसी क्या एक्टिविटीज़ होती थी, ऐसी क्या चीज़ होती थी जो जिससे फिर से मोटिवेशन आता था और पढ़ाई में फिर से लग जाते हैं स्टूडेंट?
देखो, ये बात सही है कि UPSC की जर्नी जितना आसान लोगों को लगता है कि ias बन गए, आईपीएस बन गए, तो लोग उनकी अचीवमेंट्स को देखते हैं, उनके पीछे के संघर्ष इस बहुत लंबा होता है। और कोई भी काम हो जो कि लंबी रेस होती है, उसमें बीच में थकान भी होती है, उसमें अप्स एंड डाउन्स भी आते हैं, और उन्हीं चीज़ों को बैलेंस जो व्यक्ति कर लेता है वो सफलता पा लेता है। तो मेरे साथ भी ऐसा होता था, जनरली सभी के साथ होता है। तो मेन चीज़ यही होती है कि आपको एक क्लियर होना चाहिए कि आपको कोई भी काम कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। सभी का एक टारगेट होता है, सभी का एक उद्देश्य होता है। जब आप उस उद्देश्य की मान्यता में विश्वास रखते हैं कि मुझे करना है, मुझे इसलिए करना है, सभी के पर्सनल रीज़न होते हैं, किसी के बदले की भावना या किसी इस तरह से नहीं। अगर आपको अपना लक्ष्य पवित्र लगता है, आप उसके लिए डेडिकेट हैं, तो आप हमेशा मोटिवेट रहेंगे। दूसरी चीज़ें कि अगर कोई इस तरह से नेगेटिव बातें बोलता है या आपको डिमोटिवेट करता है तो उन चीज़ उन लोगों से दूरी बना लीजिए। तीसरा है कि सेल्फ इवैल्यूएशन, वो बहुत ज़रूरी है इस पूरी प्रोसेस के दौरान कि अगर आप कोई गलती कर रहे हैं और आपको लग रहा है आप उसकी वजह से असफल हो रहे हैं, फिर उससे आपको डिमोटिवेट होते हैं, तो कहीं ना कहीं आपका सेल्फ असेसमेंट कीजिए कि वो ये गलती हो रही है, आप असफल हो रहे हैं, उस उस उसकी वजह क्या है। अपनी उस कमी को पहचानिए और उस उसको दूर कीजिए। चौथा होता है कि जो भी आपका ग्रुप है, अच्छे लोगों का ग्रुप बनाइए जो आपको मोटिवेट करे, ना कि डिमोटिवेट। इससे भी कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिलता है। और इसके अलावा भी कुछ बाह्य परिस्थितियाँ होती हैं, जैसे कोई अपनी फैमिली की कंडीशन को देख के मोटिवेशन लेता है कि मुझे अपने मम्मी पापा के लिए कुछ करना है, कोई एक किसी व्यक्ति को आदर्श मानता है, सोचता है मुझे इसके लिए, तो ये सभी की पर्सनल वजह होती है।
वो इससे मोटिवेशन लेता है। अगर मेरे केस में बात की जाए तो मेरे लिए था कि मुझे अपने मम्मी पापा के लिए कुछ ऐसा करना है, क्योंकि मैं जिस एरिया से बिलोंग करता हूँ लोग जानते हैं वहाँ इतनी बड़ी तैयारी को लेकर के लोग कहते हैं कि क्या हो जाएगा तुम्हारा। तो मुझे लगता था कि मैं उन लोगों को गलत प्रूव करूँ और मैं कुछ ना कुछ करके दिखाऊँ, तो मेरे लिए मोटिवेशन वहाँ से आता था।
लास्ट में जो नए स्टूडेंट्स तैयारी करने के लिए आना चाहते हैं मुखर्जी नगर में, तो उनके लिए आपके क्या सजेशन रहेंगे?
देखो, मुखर्जी नगर में जो नए बच्चे आना चाहते हैं वो एक यहाँ पर कोचिंग इंस्टीट्यूट, नोट्स और सजेशन, मोटिवेशन, इन सब चीज़ों का एक जमावड़ा है। तो जो नए बच्चे आ रहे हैं, पहले तो सबसे पहले उनको पता नहीं होता कि करना क्या है। बहुत सारे बच्चे इसी में दिग्भ्रमित हो जाते हैं कि हम किधर जाएं, हम किस कोचिंग पर जाएं, किस के नोट्स उठाएं। तो होता क्या है कि वो भटक जाते हैं रास्ते से। तो उनके लिए सबसे पहले तो यही है कि एक अपनी प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाइए, क्योंकि किसी भी चीज़ को करने से पहले आपके पास उसका पूरा प्लान होना चाहिए कि हमको कैसे करना है। और मेरा एक, एक सजेशन है कि किसी भी टॉपर को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। जो अक्सर लोग करते हैं कि किसी ने बता दिया ये वाली बुक पढ़ लीजिए, वो पढ़ने लग, तब तक कोई दूसरा टॉपर आ गया, उसने बोल दिया कि इसको कर लीजिए। तो ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। आप अपने हिसाब से देखिए कि वो चीज़ कोई बुक बता रहा है। सपोज करो मैंने किसी एस्पिरेंट्स को कोई बुक सजेस्ट की, हो सकता है वो बुक मुझे काम की आई क्योंकि मेरा पढ़ने का स्टाइल दूसरा हो, मुझे कुछ कंसेप्ट पे क्लैरिटी ना हो, हो सकता है वो आपके लिए ज़रूरी नहीं हो। तो पहले उस चीज़ को फ़र्क ही है कि क्या इस चीज़, इस बुक को मैं पढ़ूँगा, इससे मुझे फ़ायदा मिलेगा, इसमें इनपुट कितना है, आउटपुट कितना आएगा, ये चीज़ है। दूसरी चीज़ कि बहुत ज़्यादा नोट्स के पीछे नहीं भागिए कि इस कोचिंग के भी नोट्स ले लें, इस कोचिंग के भी नोट्स ले लें। नोट्स जितने लिमिटेड होंगे आप उतना अच्छा रिवीजन करेंगे। और जो भी एक बात मैंने अपनी तैयारी के दौरान भी फॉलो की है और जो मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ, लोगों को ये लगता है कि जैसे कि लक्ष्मीकांत पढ़ना है, स्पेक्ट्रम पढ़ना है, एन सी ई आर टी पढ़ना है, अच्छा है, ये बेसिक बुकें हैं, सबको पढ़नी है। लेकिन मैटर ये नहीं करता कि आपने कितनी बुकें पढ़ी हैं, कहाँ से पढ़ी हैं। मैटर ये करता है कि वो कंसेप्ट जो आपको आता है या नहीं, आप उससे संबंधित प्रश्न हल कर पा रहे हैं या नहीं। तो, तो जो एक बहुत लिमिटेड सोर्स हैं, स्टैंडर्ड बुक, आजकल बुक सोर्स सभी को पता है, उनको फॉलो कीजिए, ज़्यादा इधर उधर ना भाग के एक UPSC का सिलेबस देखिए, उसके क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस कीजिए और उसी डायरेक्शन में तैयारी कीजिए। नोट्स, कोचिंग, इनके बहकावे में ज़्यादा ना आकर के एक पूरी स्ट्रेटजी के साथ अपनी पढ़ाई कीजिए।
Okay, thank you so much Vikas भाई, आपने मुझे टाइम दिया इसके लिए।
Thank you.
और आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो से, इस इंटरव्यू से आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं हर बार बोलता हूँ, आपके जो भी क्वेरीज या क्वेश्चन होते हैं आप मुझे Instagram पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, bye bye and take care.